इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप भी सैमसंग का फ़ोन इस्तेमाल करते हो और आपको देखने को मिल रहा है यहाँ पे Storage Space Running Out, तो इस प्रॉब्लम को ठीक कैसे करना है, क्या तरीका है इसका, आइए आज की इस वीडियो में हम आपको बताते हैं। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। इसके लिए आपको दो तरीके आपको बताऊंगा मैं। सबसे पहला तरीका है, यहाँ पे आप अपने फ़ोन का स्पेस खाली करिए, अपने गैलरी में से बेकार की फ़ोटो वीडियो जो भी है उसको हटा दीजिए, रिमूव कर दीजिए और फिर चेक करिए। अगली चीज़ है, आप अपने फ़ोन में से जो कॉल रिकॉर्डिंग है उसको भी डिलीट कर सकते हैं। सैमसंग के फ़ोन में कॉल रिकॉर्डिंग हम अनेबल कर सकते हैं, पर अगर आप कॉल रिकॉर्डिंग ऑन करते हो और बहुत ज़्यादा बातें करते हो तो कॉल रिकॉर्डिंग भर जाती है। तो इसके लिए आपको जाना है माई फाइल्स या फाइल मैनेजर में। तो फाइल मैनेजर में जाइए, यहाँ पे आपको यहाँ पे इंटरनल स्टोरेज में जाना है। आपको यहाँ पे मिलेगा कॉल रिकॉर्डिंग या डी सी I am folder में आपको कॉल रिकॉर्डिंग मिल जाएगा। ढूंढ लीजिए आपको कहाँ मिलता है, वरना डायरेक्ट भी एक ऑप्शन यहाँ पे म्यूज़िक नाम से होता है, इसके अंदर आपको मिल जाएगा, तो चेक कर लीजिए। यहाँ पे आपको मिलेगा माई फाइल्स नाम से, इसमें आप जाओगे तो आपको यहाँ पे ऑडियो वाले सेक्शन में सारी कॉल रिकॉर्डिंग मिल जाएगी। अब यहाँ पे अगर आपने गैलरी खाली कर दी है तब भी आपको दिक्कत आ रही है, तो मैं आपको बता दूं, अगर आप फ़ोटो वीडियो डिलीट करते हो सैमसंग के फ़ोन में से तो वो पूरी तरीके से डिलीट नहीं होती है, उसको अंदर से भी डिलीट करना होता है। तो उसके लिए आपको जाना है गैलरी में, अपने फ़ोन में गैलरी में जाइए। तो मैं गैलरी को ओपन करता हूँ, ये रही मेरी गैलरी। गैलरी ओपन करने के बाद आपको नीचे की तरफ मिलेगी यहाँ पे तीन लाइन, आपको इस पर टच करना है, आपको मिलेगा रिसाइकिल बिन, इस पर आपको टच करना है। आपने जो भी फ़ोटो वीडियो डिलीट करी होगी यहाँ पे मिल जाएगी आपको। तो यहाँ पे ऊपर की तरफ एमपीटी है, देखिए यहाँ पे लिखा है 232 इमेजेस और 84 वीडियो, यानी कि करीबन 232 फोटो और 84 वीडियो है जो मैं डिलीट कर चुका हूँ, पर वो मेरे फ़ोन में है क्योंकि 30 दिन तक ये रहती है। ध्यान रखिए रिसाइकिल बिन ऊपर लिखा होना चाहिए। यहाँ पे आपको मिलेगा एमपीटी, एमपीटी वाले ऑप्शन पे टच करो और एमपीटी रिसाइकिल बिन कर दीजिए। इसमें टाइम लग सकता है और ध्यान रखिएगा कोई ज़रूरी फ़ोटो वीडियो आपका इसमें नहीं होना चाहिए, वरना वापस नहीं आएगा। अब यहाँ पे आपकी जो दिक्कत है वो सॉल्व हो जाएगी। बड़े यहाँ पे जो फ़ोटो वीडियो है ज़्यादा बड़ी बड़ी हैं तो इसमें टाइम लगेगा डिलीट होने में, और हमारी जो प्रॉब्लम है परमानेंटली सॉल्व हो जाएगी। वीडियो अच्छी लगी है लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए।